जय हिंद, जय भारत साथियों, मैं हूं अजीत फौजी सुंगरपुरिया। आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Om sports academy Tosham Bhiwani. साथियों, एक्स सर्विसमैन के लिए जो भी हमारे फौजी भाई हैं जो पेंशन आ जाते हैं, चाहे वो प्रीमेच्योर आते हैं या टाइम पूरा टर्नओवर पूरा करके आते हैं, उनके लिए डीएससी का प्रावधान है। जो डीएससी में जाते हैं, ये भी एक सेना की भर्ती होती है जिसमें एक्स सर्विसमैन शामिल होते हैं, dsc recruitment. तो उन फौजी भाइयों के लिए अच्छी खबर है कि एक लेटर निकाला है, ये bengal engineer group and centre है, ये के हेडक्वार्टर ने, ये रुड़की में है भाई ये सेंटर। उन्होंने लेटर जारी करके 10 दिसंबर 2021 को सभी यूनिट और फॉर्मेशन को बताया है, जिला सैनिक बोर्ड को, कि जो है एक्स सर्विसमैन की रैली कंडक्ट की जाएगी फॉर dsc recruitment के लिए। तो जो भी मेरे फौजी भाई हैं डीएससी में शामिल होना चाहते हैं, उसके लिए लेटर रिलीज हुआ है। और ये जो रैली है आपकी, ये होएगी 7 जनवरी 2022 को, और ये सेंचुरी पेविलियन ग्राउंड है BEG Centre Roorkee का। रुड़की है आपके उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड में है भाई, उत्तराखंड में ये रुड़की सेंटर, वहाँ पर है ये बीजी का, बंगाल इंजीनियर का है ये, यहाँ पर ग्रुप एंड सेंटर है ये। तो यहाँ पर ये रैली की जाएगी और इसमें बताया गया है कि जो भी इस रैली में शामिल होना चाहते हैं वो अपने जो भी डॉक्यूमेंट बताए गए हैं नीचे, उन डॉक्यूमेंट को 5 जनवरी 2022 तक भिजवा दें भाई। जो ग्रुप का हेडक्वार्टर है उसकी ए ब्रांच को ये 5 तारीख तक भिजवा दें, 5 जनवरी तक। उसके लिए बताया गया है कि डिस्चार्ज बुक, जो आपकी डिस्चार्ज बुक होती है वो, उसकी फोटोकॉपी, एक्स सर्विसमैन के I card, और उसके बाद 10 लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटो जो कि should be in white shirt and white background के अंदर होनी चाहिए, 10 पासपोर्ट साइज लेटेस्ट फोटो। ये भाई तीन चीज़ें आपको भिजवानी हैं 5 जनवरी 2022 तक। जितने भी एक्स सर्विसमैन भाई हैं, फौजी भाई हैं जो डीएससी में जाना चाहते हैं, और उसके लिए कुछ क्यूआर बताई गई हैं। क्यूआर आपको पता ही है कि भाई इसमें शामिल होने के लिए कुछ क्राइटेरिया है, यार कोई नहीं जा सकता, उसके लिए कुछ बताया गया है कि क्या-क्या होना चाहिए। मिनिमम एजुकेशन है सबसे पहले, वो मिनिमम एसी थर्ड या फिर मैट्रिक और उससे इक्विवेलेंट, जो भी उससे समानांतर, जो भी 10वीं से संबंधित उसके समान कक्ष जितनी भी एजुकेशन है, कम से कम 10वीं पास होना चाहिए। कहने का मतलब ये है दोस्तों। उसके अलावा एज जो है सोल्जर जीडी के लिए 46 ईयर है और सोल्जर जीडी क्लर्क के लिए 48 ईयर्स है मैक्सिमम ईयर। इससे ज़्यादा उम्र नहीं होनी चाहिए डीएससी में शामिल होने के लिए। और उसके अलावा और शर्त बताई गई जो आपका करेक्टर है, जब आप डिस्चार्ज जाते हो तो आपकी जो डिस्चार्ज बुक में आपका करेक्टर लिखा जाता है, तो इसमें एग्जाम्पलरी हो या वेरी गुड, इससे नीचे का करेक्टर नहीं होना चाहिए। और मेडिकल जो कैटेगरी है वो सेफ वन होनी चाहिए, कोई भी मेडिकल कैटेगरी वाला नहीं जा सकता। और गैप ईयर दो साल से ज़्यादा का नहीं चलेगा, ये भी बताया गया है। कोई भाई तीन चार साल हो गए हो जिसको पेंशन जाए तो वो भी नहीं चलेगा। यहाँ पर सिर्फ दो साल तक ही गैप वैलिड है डिस्चार्ज से। जब आप डिस्चार्ज गए हो और आज जो भर्ती हो और इसके बीच में दो साल से ज़्यादा का गैप नहीं हो, कहने का मतलब ये है। तो गैप ईयर दो साल से ज़्यादा नहीं हो। और आगे डिसिप्लिन में बताया गया है कि भाई डिसिप्लिन एक्ट में कोई भी है ना दो रेड एंट्री नहीं होनी चाहिए सर्विस के दौरान। इसके में सर्विस में पूरी सर्विस में दो रेड एंट्री और लास्ट फाइव ईयर में एक रेड एंट्री नहीं होनी चाहिए। और इसमें बताया गया कि भाई रेड एंट्री है ना पाँच साल से पहले की हो सकती है, लेकिन लास्ट फाइव ईयर में नहीं होनी चाहिए। और ख़ास करके इसमें सेक्शन भी बताया गया है कि ये जो है ना डबल ए आर्मी एक्ट जो है सेक्शन फोर्टी एट, और ये है इंटॉक्सिकेशन, यानी नशे से संबंधित जो भी है ये नशे से है, इसमें कोई भी आपको सज़ा नहीं हो रखी हो लास्ट फाइव ईयर में, तो वो आदमी इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं जिनकी ये सारी शर्तें हैं। और आगे लास्ट थर्ड लाइन में भी बताया गया है request give wide publicly for यसम, सभी जो एक्स सर्विसमैन हैं, फौजी भाई हैं, थ्रू यूनिट पर्सन, और ये सारे किसे बीएजी के यूनिट पर्सनों के लिए है भाई ये, यहाँ ये नहीं कि दूसरे ग्रुप के भी यहाँ पर डीएससी में ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर सिर्फ जो BEG Centre से रिटायर हुए हैं फौजी भाई जो वो जा सकते हैं यहाँ पर। उसके अलावा जो सेंटर में जा नहीं सकते हो डॉक्यूमेंट के लिए, तो बताया गया है कि जितने भी जिला सैनिक बोर्ड आपके क्षेत्र अधिकार के अंदर, जो आपके एरिया के अंदर हैं, जो जिला सैनिक बोर्ड है उनके थ्रू भी आप अपने डॉक्यूमेंट भेज सकते हो और डायरेक्ट रैली में जा सकते हो। ये रैली आपको बता दी सात जनवरी दो हज़ार बाईस को कंडक्ट की जाएगी। और ये जो रैली होनी है वो सेंचुरियन पेवेलियन ग्राउंड है BEG Centre Roorkee के अंदर, और रुड़की आपको पता उत्तराखंड में है, यहाँ बीजी का सेंटर है, यहाँ पर ये रैली की जाएगी फौजी भाइयों के लिए, डीएससी की रैली है ये। आपको सारी शर्तें बता दी गई हैं और हमारे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाए, पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो और देख सकते हो। और कुछ समझ में नहीं आता तो हमारा मोबाइल नंबर दिया गया है थंबनेल पे, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत साथियों।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें।